नमस्कार, मैं shobha akshar आप सबका दि संडे पोस्ट में स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सबको पता है कि विधानसभा चुनाव के बिगुल बज चुके हैं और अब दिल्ली की जनता को ये बताना है कि मुख्यमंत्री का जो ताज है वो किसके सर पे सजेगा। क्या फिर से आम आदमी पार्टी आ पाएगी या फिर भाजपा इस बार लहराएगी अपना मोदी का जादू, या कांग्रेस जो है वो सेंध मारेगी 70 विधानसभा क्षेत्र के सीटों पे। तो मैं जो आज जो मौजूद हूँ वो करोलबाग विधानसभा क्षेत्र है, जो 70 विधानसभा क्षेत्रों में से एक है और यहाँ मेरे साथ महिला शक्ति है। क्या लगता है आपको कि फरवरी 2020 का जो विधानसभा चुनाव होगा उसके बाद जो रिजल्ट आएगा कौन बाजी मारेगा?
आप आप पार्टी आम आदमी पार्टी।
आम आदमी पार्टी।
आप।
क्यों आपको ऐसा क्यों लगता है?
He has done very nice work, बहुत अच्छा काम किया है और जो उन्होंने अपनी शर्तें करी, प्रोपोगंडा रखा था वो सब पूरा किया है, इसलिए केजरीवाल।
अच्छा ठीक है, उन्होंने अच्छा काम किया है, लेकिन आप हमारे दर्शकों को बताइए क्या अच्छे काम किए उन्होंने, आपको क्या लगा उनके अच्छे काम में कौन सा?
मैं सिक्स मंथ यहाँ नहीं होती, बाहर होती हूँ।
अच्छा, उन्होंने जैसे, अ, बसों में महिलाओं के फेयर चार्जेस फ्री कर दिए, उससे आप सहमत हो?
छः महीने मेरे हाँ वही मैं आपको बता रही हूँ। हाँ बिल्कुल सहमत हूँ। मैं छः महीने सोलह सौ रुपया पर मंथ का बिल पे करती रही हूँ, जबकि मेरे घर में कोई बिजली पानी नहीं जलती थी।
हम्म।
अब इस बार सिक्स मंथ में रही हूँ, जीरो बिल दिया मैंने।
आपको क्या लगता है कि कहाँ भाजपा कहाँ चूक जा रही है? उन
वो सिर्फ हिंदू हिंदू हिंदुइज्म हिंदुइज्म कर करके अपने आप को आगे कर रहे हैं, जातियों पर बांट रहे हैं लोगों को, और कुछ भी नहीं है उनका।
आप दिल्ली की हैं?
हाँ, दिल्ली के हैं।
अच्छा, अभी तक का जो 5 साल का कार्यकाल रहा Arvind kejriwal का, कैसा लगता है आपको being a citizen of Delhi?
हिसाब से तो अगर मैं हूँ तो मैं hundred out of hundred marks दूंगी केजरीवाल जी को।
अच्छा।
हाँ, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मेरी तो उनके विशेज़ हैं कि वो एक दिन प्राइम मिनिस्टर बने दिल्ली के, india के, india के प्राइम मिनिस्टर बने।
अच्छा, तो सीधे तौर पे india के प्राइम मिनिस्टर के लिए आपको विशेष मिल रही है, तो ये तो, अ, आपका अपना, हाँ।
हाँ, इन्होंने सबसे अच्छा एजुकेशन में बहुत अच्छा किया है, हेल्थ में बहुत अच्छा किया है, जो सबको पब्लिक गरीब लोगों के लिए अच्छा किया है, मेन गवर्नमेंट स्कूल बहुत अच्छे किए हैं।
हम्म। आपको क्या फ़ायदा पहुंचा है?
मुझे तो कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा, मैं तो रिटायर्ड हूँ। मेरे बच्चे, हाँ, काम अच्छा लगता है जो सुनते हैं।
आपको काम लेकिन अच्छा लगता है?
खैर गवर्नमेंट स्कूल में मैं अंदर नहीं गई, लेकिन जो जनरल पब्लिक का ओपिनियन है कि स्कूल्स बहुत अच्छे हो गए हैं, काफ़ी स्ट्रिक्टनेस हो गई है, पढ़ाई अच्छी हो रही रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं, टेंथ ट्वेल्थ के बच्चों के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, तो इससे प्रूव हो रहा है कि एजुकेशन काफ़ी अच्छी है, हेल्थ काफ़ी अच्छी है।
हाँ, क्योंकि मैंने ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी तो मैंने देखा स्मार्ट क्लासेस में पढ़ रहे हैं बच्चे।
हमारी विशेष है एक दिन वो india के प्राइम मिनिस्टर बने।
थैंक यू। तो करोलबाग के इस पार्क से विशेष भी मिल गई कि Arvind kejriwal सिर्फ मुख्यमंत्री ही नहीं प्रधानमंत्री पद के लिए भी दावेदारी ठोक सकते हैं। और करोलबाग से हम आपके साथ थे और इसके बाद हम अन्य विधानसभा क्षेत्रों से भी आप सबके बीच होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।